अंत्रिक्ष में जीवन खोजने में सफल होगा मार्स 2020 रोवर नए अध्यरजनों के अनुसार मार्स 2020 रोवर मंगलवार ग्रह पर कई सवालों के जवाब खोजने के लिए सटीक साबित होगा अंत्रिक्ष में नासा एक बड़ा कदम रखने जा रहा है नासा को अब मंगलवार ग्रह पर जीवन खोजने में जल्द सफलता हासिल होगी कैनडी स्पेस सेंटर से अगी घर्मियों में एक रोकेट का प्रक्षेपन किया जाएगा साथ महीने बाद कार के अकार का ग्रह 2020 रोवर जजरो क्रेटलर के पास उत्रेगा यह मंगलवार ग्रह के उत्री गुलाद में एक सूहब जील के लैंडिंग करेगा छेपोगियों और उच्च तकनीक वाले उपकरणों के साथ यहाँ पर परिक्षन के लिए आसपास की चट्टानों को खंगा लेगा इस बात का भी पता लगाएगा कि क्या लाल ग्रह पर विदेशी रोगानू रहते थे प्रोब, लैंडर्स और रोवर्स के साथ एक बार फिर से ग्रह ने इसकी सतय पर घने वायो मंडल और पानी का दोहन करने का खुलासा किया है शोद करताओं ने यहां तक की जटिल काबने करणों के निशान खोजे हैं यहां पर जीवित कोशिकाओं के लिए संभव बिल्डिंग ब्लॉक खोज निकाले हैं नए अध्यरनों से सुझाव मिलता है कि मंगलवार 2020 मार्शियन जीवन के और भी मजबूत सबूत प्राप्त कर सकता है जजेरों के नजदीक भाग की चट्टाने हाइडरेटेट सीलिका और कार्बुनेट के सबूत दिखाती हैं अनुप्रित्पी पर अर्बों सालों से सुख्ष्म जीवाश्मों को संग्रक्षित करने में मदद करने में पहचाने जाते हैं जर्नल एक कारस में एक अध्ययन के प्रमुकलेखक ने कार्बुनेट का पता लगाने को लेकर कहा है कि जेज एरो क्रेटर एक विश्पस निये रूप से खनिज रूप से विविद तापून जगे हैं जिसमें बहुत सारे रास्ते बायोस इग्नोरस के लिए खोड करते हैं इसका अर्थ है कि हमारे पास जीवन के इतिहास के साथ वास्तव में क्या हुआ है यह जानने के लिए हमारे पास ज्यादा संभावनाए है